एक पर्सन जिसने 19 साल की एज में एक कंपनी ज्वाइन की और उसके हार्ड वर्क को देखते हुए कुछ ही सालों बाद उसको कंपनी का मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया गया। कंपनी की हालत उस टाइम काफ़ी खराब थी। उसको एक ऐसी कंपनी को मैनेज करना था जो बैंकरप्ट होने की तरफ़ जा रही थी, यानी कि वो कंपनी कभी भी दिवालिया हो सकती थी। उस पर्सन ने अपनी खुद की management techniques and principles company में अप्लाई किए और 30 साल बाद जब वो अपनी पोस्ट से रिटायर हुआ, वो कंपनी फ्रांस की सबसे बड़ी कोल एंड स्टील कंपनी बन गई थी। तो कौन था वो पर्सन एंड क्या थे उसके ग्रेट मैनेजमेंट प्रिंसिपल्स, आइए जानते हैं इस वीडियो में। Hello everyone, welcome you all to the success Gyaan. मैं हूँ आपका दोस्त मंजीत। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की ये वीडियो बड़ी इंटरेस्टिंग एंड इंस्पायरिंग होने वाली है आपके लिए। आज बात करेंगे उस पर्सन के बारे में जिसने एक फ्रेंच इंजीनियर होने से लेकर मैनेजमेंट गुरु बनने तक का सफर तय किया। उस पर्सन का नाम था henri Fayol. फ्रेंच फैमिली में पैदा होने वाले henri Fayol का जन्म फ्रांस में नहीं हुआ था। इनके फादर एक इंजीनियर थे। उनको इस्तानबुल के फेमस गलाता ब्रिज को बिल्ड करने के लिए एज ए सुपरवाइजर अपॉइंट किया गया था और वही 29 जुलाई 1841 को henri Fayol का जन्म हुआ। 1847 में इनकी फैमिली वापस फ्रांस लौट गई थी और इन्होंने अपनी एजुकेशन पेरिस के नेशनल स्कूल ऑफ माइंस से कंप्लीट की थी। साल था 1860। स्टीफन मनी जो बाद में जाके एक पॉलिटिशियन बने, वो उस टाइम इस कंपनी जिसको हम शॉर्ट फॉर्म में CDFD बोल लेते हैं, तो वो CDFD mining company में हेड थे। उन्हें अपनी कंपनी के लिए कुछ अच्छे इंजीनियर्स की तलाश थी। उस वक्त किसको पता था कि अच्छे इंजीनियर की ये तलाश 19 साल के henri Fayol पे जाके खत्म होगी, जो आगे चल के ना सिर्फ एक अच्छा माइनिंग इंजीनियर साबित होगा बल्कि फ्यूचर में उन्हें रिप्लेस भी करेगा और कंपनी के सक्सेस की नई कहानी लिखेगा। बाकी एम्प्लॉइज की तरह henri Fayol को सिर्फ अपने हिस्से की ड्यूटी नहीं पूरी करनी थी, बल्कि उनको तो उस माइनिंग कंपनी के वर्क प्रोसेस में इंटरेस्ट था। उनका पूरा फोकस इस चीज में रहता था कि कैसे कंपनी के काम में एफिशिएंसी लाई जा सकती है, प्रोडक्टिविटी कैसे बढ़ाई जा सकती है, कंपनी के वर्क प्रोसेस में जहां जहां प्रॉब्लम आ रही है उनको कैसे इंप्रूव किया जा सकता है। माइन में काम करते वक्त उन्होंने काफी प्रॉब्लम्स को स्टडी किया और उनके सॉल्यूशन पे काम किया, जैसे कि अंडरग्राउंड फायर्स के कॉजेज क्या है, उनको कैसे प्रिवेंट किया जा सकता है एंड कैसे फ्यूचर में अवॉइड कर सकते हैं।
फायर के बाद जो बर्न एरियाज हैं उनको वापस कैसे रिक्लेम एंड रीशेप किया जा सकता है। उनके इसी तरह के हार्डवर्क की वजह से उन्हें प्रमोशन मिलते रहे। 1866 में जब वो 25 साल के थे तो उन्हें माइनिंग मैनेजर बना दिया गया एंड फाइनली 1888 में जाके वो उस कंपनी के मैनेजिंग डायरेक्टर बन गए और अगले 30 साल यानी 1980 तक वो इस पोस्ट पर बने रहे। तो इस तरह से उनकी ओवरऑल कंपनी की मैनेज करने की दिलचस्पी ने उन्हें मैनेजिंग डायरेक्टर बना दिया। मैनेजिंग डायरेक्टर बनने के बाद वर्किंग सिचुएशंस इंप्रूव करने के लिए उन्होंने कई चेंजेस किए, जैसे वर्कर्स को टीम वर्क के लिए एनकरेज किया, डिवीजन ऑफ वर्क पे फोकस किया, यानी किसका क्या रोल है कंपनी में ये क्लियर होना चाहिए। जो एम्प्लॉय जिस काम को अच्छे से कर सकता है उसको वही काम दिया जाना चाहिए। Fayol मानते थे कि अगर आप किसी को किसी काम की रिस्पॉन्सिबिलिटी दे रहे हैं तो उसको उसी से रिलेटेड पावर एंड अथॉरिटी भी मिलनी चाहिए ताकि वो डिसीजंस ले सके। कंपनी में इंस्ट्रक्शन एक ही जगह से आनी चाहिए, हर ऑर्डर ऊपर से नीचे एंड हर एप्लीकेशन नीचे से ऊपर की तरफ जाने चाहिए। उस पोस्ट पे रहते हुए उन्होंने ऐसे ही कई चेंजेस किए और कंपनी में उन चेंजेस का रिजल्ट भी दिख रहा था। वर्क प्रोसेस में सुधार दिख रहा था, एफिशिएंसी बढ़ रही थी, प्रोसेसेस में तेजी आ रही थी, प्रोडक्टिविटी बढ़ रही थी। उस 30 साल के टाइम पीरियड में कंपनी के मैनेजमेंट को लेके उनको काफी एक्सपीरियंस मिला। रिटायरमेंट के टाइम तक उन्होंने काफी पहचान बना ली थी, उनको बहुत पहचान मिलती रही। उन्हें कई बड़ी कमेटी के मेंबर बनाया जाने लगा, कई और माइनिंग कंपनीज उनके अंडर आ चुकी थी। कुछ बड़े सेमिनार्स एंड मीटिंग्स में उन्हें इनवाइट भी किया जा रहा था। अब वो चाहते तो एक हैप्पी रिटायरमेंट ले सकते थे, बट यही डिफरेंस होता है नॉर्मल पर्सन में एंड लेजेंड्स में। हमें अपने वर्क प्रोसेस से जो एक्सपीरियंस मिलता है वो हम अपने अंदर ही दबा देते हैं, उसे शेयर नहीं करते, लेकिन लेजेंड्स ऐसा नहीं करते। 1911 में एक American mechanical engineer F W Taylor ने यूएसए में एक बुक पब्लिश की जिसमें उन्होंने साइंटिफिक ऑर्गेनाइजेशन ऑफ वर्क पे बात की एंड अपनी थ्योरीज एंड एक्सपीरियंसेस शेयर किए।
एफ डब्ल्यू टेलर को father of scientific management thinker भी कहा जाता है एंड उनके प्रिंसिपल्स को टेलरिज्म भी कहा जाता है। henri fayol उनसे बहुत इंस्पायर्ड थे, हालांकि इनकी सोच उनसे काफी अलग थी। टेलर ने जो थ्योरीज दी वो उनका पर्सनल एक्सपीरियंस था। उन्होंने सिर्फ labour and low level management पे फोकस किया, वहीं Fayol का पूरा फोकस टॉप लेवल मैनेजमेंट पे था। उनके अकॉर्डिंग अगर टॉप ऑर्डर अच्छे से मैनेज करें तो लेबर के वर्क प्रोसेस एंड प्रोडक्टिविटी दोनों इंप्रूव होंगी। अपने 30 साल के टाइम पीरियड में Fayol ने जो जो भी एक्सपेरिमेंट किए एंड उनके जो भी रिजल्ट्स आए उनको Fayol ने अच्छे से ऑब्जर्व किया था। उन सारे वर्क एक्सपीरियंसेस को उन्होंने अपनी 1916 की book general and industrial management में पब्लिश किया। इस बुक में उन्होंने मैनेजमेंट एंड एडमिनिस्ट्रेशन को लेकर 14 प्रिंसिपल्स दिए, जिसे थ्योरी ऑफ मैनेजमेंट और Fayolism कहा जाता है। ये वही समय था जब फर्स्ट वर्ल्ड वॉर लड़ा जा रहा था। हेनरी ने फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के कॉन्सिक्वेंसेस को भी एक्सपीरियंस किया था। उस टाइम ये बुक सिर्फ फ्रेंच लैंग्वेज में अवेलेबल थी, इसीलिए फ्रेंच के बाहर फेमस नहीं हुई। लेकिन 1949 में जब इस बुक को इंग्लिश में ट्रांसलेट किया गया, वहां से henri fayol के वर्क को बाकी दुनिया में पहुंचाया गया। henri fayol वो फर्स्ट पर्सन थे जिन्होंने मैनेजर के जॉब को डिफाइन किया था। उनकी थ्योरीज एंड प्रिंसिपल्स आज तक रेलिवेंट हैं। रिटायरमेंट के बाद का सारा समय इन्होंने राइटिंग को दे दिया। उन्होंने मैनेजमेंट से रिलेटेड कई थ्योरीज पब्लिश की, कई प्रिंसिपल्स दिए। राइटिंग उनके लिए नई चीज नहीं थी। 1870 में उन्होंने अपना पहला आर्टिकल लिखा जब वो एज ए माइनिंग इंजीनियर काम कर रहे थे। इनफैक्ट उन्होंने जॉब करते वक्त कई आर्टिकल लिखे एंड पब्लिश भी हुए, बट नोटिस नहीं किए गए। पर 19 नवंबर 1925 को इस दुनिया को अलविदा कहने वाले henri fayol ने ऐसा करना कभी नहीं छोड़ा। अपने आखिरी दिनों तक जब भी उन्हें मौका मिलता, अपने वर्क एक्सपीरियंसेस को एंड अपने ऑब्जर्वेशंस को किताबों में लिख के बंद करते गए। बाद में जब उन किताबों के पन्ने खुले और दुनिया ने पढ़ा तो उनकी थ्योरीज एंड प्रिंसिपल्स से मैनेजमेंट की फील्ड को एक नया डायरेक्शन मिला। कैडबरी जैसी बड़ी कंपनीज एंड यूएस मिलिट्री जैसी ऑर्गेनाइजेशन आज भी Fayolism के प्रिंसिपल्स को फॉलो करती है। henri fayol को father of modern management and father of classical management के नाम से भी जाना जाता है।
अब आप कहोगे क्या थे वो 14 प्रिंसिपल्स जो 1916 में पब्लिश हुए थे? ये हमने एक दूसरे वीडियो में कवर किया हुआ है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप उस वीडियो को जरूर देखना ताकि आपको भी इन प्रिंसिपल्स से सीखने को मिले। इस वीडियो में इतना ही, जल्दी ही मिलते हैं अगली वीडियो में। आपको जो भी वीडियो चाहिए आप उसका नीचे कमेंट में हमें बता सकते हैं, उसके ऊपर मैं वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करूंगा।
तो फ्रेंड्स, लाइक कीजिए अगर आपको ये वीडियो काम की लगी, सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को, जिससे कि आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। And thanks for giving your time.